तो हेलो गाइस, कैसे हो आप सब? I hope अच्छे हो, बढ़िया हो भाई। तो गाइस एक फिर से नए वीडियो के साथ मैं आ गया हूं आप लोगों के सामने। गाइस आज मैं बताऊंगा दुनिया के तमाम देशों की करेंसियों के बारे में, किस देश का करेंसी सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है भाई, और किस देश का करेंसी सबसे ज़्यादा लूज है, और किस देश का करेंसी अंकों में सबसे बड़ा है, मतलब संख्या में सबसे बड़ा नोट है, और किस देश का करेंसी साइज में सबसे बड़ा है, और हमारी देश का जो करेंसी है वो कितने देश पे भारी पड़ता है, कितना स्ट्रॉन्ग है, सारी चीज़ मैं बताऊंगा। तो चलिए भाई वीडियो शुरू करते हैं। तो गाइस हमारी देश की जो करेंसी है इन्हीं से शुरू करते हैं। तो हमारी देश की जो करेंसी यानी मुद्रा है <clears throat> वो महज 10 से 12 देशों में भारी पड़ता है गाइस। और हमारी देश की जो करेंसी है इसको हम लोग रुपी बोलते हैं। जो रुपी है भाई और भी कंट्री में उन देशों की करेंसी को रुपी कहता है, यानी मुद्राओं को रुपी कहता है। हमारे देश के अलावा भी और भी बहुत देश है जिनमें रुपी कहता है उनकी देशों में भी। तो कौन सी देश है सुन लीजिए, वो पाकिस्तान में भी रुपी कहता है, नेपाल में भी रुपी कहता है, श्रीलंका में भी रुपी कहता है, इंडोनेशिया में भी रुपी कहता है, मॉरिशस में भी रुपी कहता है, भारत में भी रुपी कहता है और सेशल्स में भी रुपी कहता है। तो इतने सारे कंट्री में रुपी कहता है गाइस। तो कौन सी देश की रुपी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है ये भी जान लीजिए। तो गाइस जो रुपयों में सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है तो वो सेशल्स का रुपी है। सेशल्स का रुपी इन रुपयों में जितने कंट्री का नाम बताया सबसे स्ट्रॉन्ग है सेशल्स का रुपी। गाइस सेशल्स एक छोटा सा आइलैंड है जो हिंद महासागर में बसा है, अफ्रीका की पूर्व साइड में है और मादागास्कर की ऊपर में है। एक छोटा सा आइलैंड, महज बहुत ही छोटा आइलैंड है। जूम करोगे आप मोबाइल में तभी देख पाओगे, अगर मैप खोल के देखोगे तो ठीक हिंद महासागर के नीचे और मादागास्कर के ऊपर में है सेशल आइलैंड। और इन देशों का जो करेंसी है भाई रुपी जो है, जितने सारे देश में रुपी कहता है, रुपयों में सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है सेशल्स का रुपी। और दूसरे नंबर पे है मॉरिशस का रुपी, तीसरे नंबर पे है भारत का रुपी, और सबसे लूज रुपी है इंडोनेशिया का रुपी। तो गाइस अगर पूरी वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग करेंसी अगर बोलोगे कि किस देश का है तो गाइस वो है कुवैत का कुवैती दिनार। पूरे दुनिया में राज करता है, सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग, सबसे ज़्यादा पावरफुल है कुवैत का कुवैती दिनार। जी हाँ, तो अरब का जो ये कुवैत है बहुत ही मतलब रिच कंट्री है कुवैत, और कुवैती दिनार पूरी वर्ल्ड में नंबर 1 है भाई। दूसरे नंबर पे है बहराइन का बहराइन दिनार, तीसरे नंबर पे है ओमान का ओमानी रियाल, और चौथे नंबर पे है जॉर्डन का जॉर्डनी दिनार, और पांचवें नंबर पे है ब्रिटिश पाउंड स्टार्लिंग। मतलब इन 5 कंट्री का जो करेंसी है, मुद्रा है, पूरी वर्ल्ड में नंबर 1 है। इन मुद्राओं को <clears throat> पूरी दुनिया का सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग करेंसी मानी जाती है। और अगर आप डॉलर की बात करोगे, यूएस डॉलर की, जो अमेरिकी डॉलर है यूएस डॉलर, अगर भारत की रुपए से कंपेयर करोगे तो एक यूएस डॉलर के मुकाबला करने के लिए हम लोगों को महज 74.64 रुपये पे करना पड़ेगा। अराउंडिंग 75 रुपया पकड़ लो आप लोग, 75 रुपया पे करना पड़ेगा, तब जाके यूएस डॉलर का एक यूएस डॉलर का मुकाबला कर पाएंगे हम लोग। और भाई जो हमारी देश की और बाहर हो देश की, बांग्लादेश की लोग जो काम करने जाते हैं दुबई में और सऊदी अरब में, उस देश की मुद्रा कितनी स्ट्रोंग है जान लीजिए। <clears throat> तो गाइस जो सऊदी अरब का रियल है, तो गाइस हम लोगों को महज 20 से अराउंडिंग 21 रुपया पे करना पड़ेगा, तब जाके एक रियल सऊदी अरब का बराबरी कर पाएगा। दुबई का भी सेम है, लगभग 20 रुपये हम लोगों को पे करना पड़ेगा, तब जाके उन दुबई की करेंसी की मुकाबला कर पाएगा। तो गाइस दुनिया में सबसे ये स्ट्रॉन्ग करेंसी है कुवैत का। और <clears throat> दिनार जो है सिर्फ कुवैत में ही नहीं बल्कि बहुत सारी देशों में दिनार कहते हैं, बहुत सारी देशों में रियल कहते हैं। और जो डॉलर है भाई, डॉलर भी लगभग 20 से अधिक देशों में डॉलर कही जाती है अपने अपनी मुद्राओं को। तो डॉलर जो है, जैसे अमेरिकन डॉलर है, यूएस डॉलर, ऑस्ट्रेलियन डॉलर है, हांगकांग डॉलर है, सिंगापुरी डॉलर है, कनाडियन डॉलर है, <clears throat> ऐसे बहुत सारे देशों में डॉलर कहते हैं। जैसे हमारी रूपी मैंने बता दिया कि बहुत सारी देशों में रूपी कहता है, वैसे दिनार भी बहुत सारी कंट्री में दिनार कहते हैं, बहुत सारी कंट्री में रियल कहते हैं। तो गाइस आप ये जान लीजिए, जो <clears throat> परमाणु हमला झेल चुका देश यानी जापान, जापान की मुद्रा कितनी स्ट्रोंग है। तो गाइस जापान की मुद्रा उतना स्ट्रोंग नहीं है। अगर आप बात करोगे भारत की करेंसी यानी रूपी के मुकाबले जापान की करेंसी येन, जापानी येन कितना स्ट्रोंग है, तो गाइस जापान को कम से कम 1.54 येन पे करना पड़ेगा, तब जाके हमारी एक रुपी की बराबरी होगी। तो ये हो गई जापान की करेंसी से हमारी देश की रुपी जो है भारी पड़ता है। तो गाइज <clears throat> किसी देश ज़्यादा विकसित है तो मतलब ये नहीं कि उस देश का करेंसी ज़्यादा डेवलप है, ज़्यादा स्ट्रोंग है, ऐसा नहीं है। और चाइना की बात करोगे, ये पड़ोसी चाइना, इनकी करेंसी को युआन बोलते हैं, युआन। तो एक युआन में हम लोगों को महज 11 रुपया 74 पैसे पे करना पड़ेगा, तब जाके एक युआन का चाइनीज एक वन का मुकाबला कर पाएंगे हम लोग। चाइना का जो करेंसी है ये हम लोगों की करेंसी से भारी पड़ता है। और गाइस जान लीजिए, सबसे दुनिया का कमज़ोर ढीला करेंसी किस देश का है, सबसे लूज करेंसी, तो भाई वो पूरी दुनिया में लूज करेंसी मानी जाती है ईरान की करेंसी, ईरानी रियल। अगर हम लोग 1 रुपी देंगे तो उनको महज 546 रियल पे करना पड़ेगा, तब जाके 1 रुपी का बराबरी कर पाएगा। मतलब बहुत ही कमज़ोर है ईरान की रुपी। और मैंने जो थंबनेल लगाया था वो था वेनेजुएला का। वेनेजुएला का जो परिस्थिति है उस देश में भाई क्या बोलते हैं, मुद्रास्फीति के कारण बहुत ही कमज़ोर हो गया था उन देशों का करेंसी। घरेलू संकट और तेल की संकट और मुद्रास्फीति के कारण उस देश की करेंसी बहुत ही लूज हो गई है, जिसकी वजह से उन लोगों की जो करेंसी का वैल्यू है बहुत ही घट गया है भाई। जो मैंने थंबनेल में लगा दिया था कि भारतीय 100 रुपये के मुकाबला करने के लिए उनको 3,31,000 ऐसे कुछ पे करना पड़ेगा, तब जाके हमारी <clears throat> भारतीय 100 रुपये की मुकाबला कर पाएगी। मतलब मुद्रास्फीति के कारण और घरेलू तेल संकट और घरेलू विवाद के कारण उस देश की जो करेंसी है, वेनेजुएला की करेंसी बहुत ही लूज और बहुत ही कमज़ोर पड़ गई है पूरी वर्ल्ड में। और गाइस मैं बात करूँ रसिया की करेंसी, तो गाइस देश किसी भी कितना भी विकसित क्यों ना हो, करेंसी से मायने नहीं रखता है। करेंसी आपका कमज़ोर भी हो सकता है और करेंसी आपका हाई भी हो सकता है। जैसे अमेरिकन यूएस डॉलर हम लोगों की रुपी से ज़्यादा पावरफुल है। जैसे हम लोगों को 74.64 रुपी पे करना पड़ेगा तब जाके एक अमेरिकन डॉलर का मुकाबला कर पाएंगे। वैसे ही रसिया की अगर बात करेंगे तो रसिया की करेंसी की उन देशों में बोली जाती है, रसिया की करेंसी का नाम है रूबेल। तो रसिया की भी वही हालत है, लगभग अराउंडिंग 2 रूबल पे करना पड़ेगा तब जाके 1 रुपये की मुकाबला कर पाएगा। तो रसिया की करेंसी से भी हम लोगों की करेंसी भारी पड़ता है। और पूरी दुनिया में अगर देखोगे अंकों में सबसे बड़ा नोट किस देश का है, तो वो है भाई जिम्बाब्वे का। जिम्बाब्वे का जो करेंसी है मैं उस देशों में छप दिया था उस टाइम पे उस देश की संगठित तो सरकार द्वारा 100 ट्रिलियन डॉलर, मतलब 100 खरब का नोट। भाई सुन के चकित हो जाओगे आप लोग, क्योंकि उस टाइम की मुद्रास्फीति कारण, मतलब 2000 में 2006 साल की टाइम पे उस देश की मुद्रास्फीति के कारण छपी गई थी 100 ट्रिलियन डॉलर की नोट, यानी 100 खरब का नोट। भाई कितना बड़ा अंक है ये, 100 खरब का नोट। और उन देशों की अगर नागरिक को थोड़ा सा एक ब्रेड खरीदना होता था तो 300 अरब पे करना पड़ता था। घर का राशन खरीदने के लिए ट्रक में भर के पैसा लेना जाना पड़ता था। तो इसलिए इतना बड़ा नोट छाप दिया था उस टाइम की मौजूदा हालात पे उस देशों की सरकार ने भाई। और अगर बात करोगे कि किस देश का नोट साइज में सबसे बड़ा है भाई, तो साइज में सबसे बड़ा नोट है साउथ कोरिया का, जो अभी भी चलता है। जिम्बाब्वे का नोट जो है 100 ट्रिलियन डॉलर का, वो तो बैंड हो चुका है। और साउथ कोरिया का जो 50,000 का नोट है वो अभी भी जारी है, उन देशों में चलता है अभी भी। 50,000 का नोट साइज में सबसे बड़ा है भाई। और अगर बात करोगे हमारी देश में हाईएस्ट कितनी बड़ा नोट छपा था, तो भाई 5,000 का नोट हमारे देश में छपा था सबसे हाईएस्ट। वो चला था 1954 से लेकर 1978 तक, फिर बैंड हो गया 5,000 का नोट।